So guys, my name is Ashish and you are watching Wrestle Stroke. Last week के smackdown के एपिसोड में nia jax मैच जीतने के बाद एक नॉलेज वाला सिंबल को ऊपर दिखाते हुए नजर आती हैं और गाइज ऐसे करके टीज हो रहा है कि nia jax भी ब्लड लाइन को ज्वाइन करने वाली है। तो इसी चीज़ पर डिस्कस करेंगे। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जाओ जाके सब्सक्राइब कर लो और चलिए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब गाइस जैसा कि आपको पता होगा कि लास्ट वीक के smackdown में हमें nia Jax वर्सेस मीचिन के बीच में सिंगल्स मैच देखने को मिलता है। इस वाले मैच में हमें इंटरफेरेंस देखने को मिलता है टिफनी स्ट्रैटन का और इस वाले मैच को सिंपली nia jax जीत जाती हैं। जैसा ही nia jax इस वाले मैच को जीतती हैं, मीचिन को वो हराती हैं, तो nia jax एक नॉलेज वाला सिंबल को यानी कि जो फिंगर को ऊपर करके दिखाने लगती हैं। और गाइज उसके बाद से ही ये टीज हमें देखने को मिल चुका है कि हो सकता है कि nia jax ब्लड लाइन को ज्वाइन करने वाली है। जिस प्रकार से लास्ट वीक के smackdown में हमें ये चीज़ देखने को मिला, तो हमें ये अब लग रहा है कि nia jax वो नेक्स्ट सुपरस्टार होने वाली हैं जो कि ब्लड लाइन को ज्वाइन कर लेंगी। और लास्ट वीक के smackdown के एपिसोड में वो टीज भी कर चुकी हैं और हमें देखने को भी मिल चुका है। तो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा गाइस कि ये वाला चीज़ हमें कब देखने को मिलता है। लेकिन गाइस हम लोग पिछले वीक के smackdown के एपिसोड में कुछ यही चीज़ को देखते हैं और काफ़ी सारे अपडेट का तो यह कहना है कि शायद ये वाला चीज़ ना होने वाला है क्योंकि nia jax ब्लड लाइन को नहीं ज्वाइन करने वाली है। तो टीज के बारे में हमें देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि ये वाला चीज़ का क्या अब फ्यूचर होता है और क्या सच में nia jax ब्लड लाइन को ज्वाइन करती हैं या नहीं। लेकिन गाइस जिस प्रकार से हमें देखने को मिला, कुछ भी कहना मुश्किल है, कुछ भी हो सकता है। अभी ब्लड लाइन में तो काफ़ी सारे नए नए सुपरस्टार का डेब्यू हो रहा है। टामा टोंगा, टोंगा लोआ, जेकब फाटू जैसे सुपरस्टार का डेब्यू हो चुका है। तो nia jax भी वो एक सुपरस्टार हो सकती हैं जो कि ब्लड लाइन को ज्वाइन कर लेंगी। तो होप करता हूँ कि वीडियो आपको हेल्प करेगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जाओ जाके सब्सक्राइब कर लो और बाय बाय फ्रेंड्स।